तो दोस्तों किसी भी fan capacitor को कैसे चेक किया जाता है इस टॉपिक पर YouTube पर आपको कई सारे video देखने को मिल जाएगा, लेकिन लेकिन दोस्तों YouTube पर ऐसा video शायद आपको देखने को नहीं मिला होगा, क्योंकि इस video में मैं आप लोगों को यह बताने वाला हूं कि किसी भी fan capacitor को series board से कैसे check किया जाता है और किसी भी ख़राब capacitor में कितना Power बचा हुआ है या कैसे पता लगाया जाता है, पूरी डिटेल में आप लोगों को बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों सबसे पहले आपको एक series board ले लेना है इस तरह से, ठीक है। तो मैं आपको check करके दिखाता हूँ। जैसे मैं इसको शॉर्ट कर रहा हूँ तो हमारा series board का बल्ब ग्लो कर रहा है, ठीक है। यह series board है और यह two in one series board दोस्तों। जैसे कि मैं इसको ऑन करता हूँ तो इसका बल्ब ग्लो करता है, जिससे हमें यह पता चलता है कि इसमें सप्लाई आ रहा है। और हम इस स्विच को ऑफ करते हैं तो यह series board काम करता है, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको यहाँ पर न्यू capacitor है उसे आपको check करके दिखाएंगे दोस्तों, क्योंकि इससे यह पता चलेगा कि न्यू जो capacitor होता है उसमें कितना Power बचा हुआ रहता है। तो हमें कैसे पता चलता है series board के मदद से check करने पर, तो यह आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर न्यू capacitor जो कि फोर एम एफ डी का उसे check करके दिखाते हैं। यहाँ पर देख तो series board में check करें तो आप देख सकते हैं इस series board का जो बल्ब का फिलामेंट है दोस्तों वह ग्लो कर रहा है, ठीक है। दोस्तों अगर आप capacitor को check करें series board से और उसका फिलामेंट अगर ग्लो कर रहा है तो इससे पता चलता है कि इसमें काफ़ी Power स्टोर है। यदि हम इसको शॉर्ट करते हैं, जैसे आप देख सकते हैं शॉर्ट करते हैं तो काफ़ी इसमें स्पार्क हो रहा है। तो दोस्तों इससे पता यह चलता है कि ये जो capacitor नया है तो इसमें Power तो है पहले से ही है, तो इसमें यह पता चलता है कि शॉर्ट करने पर भी स्पार्क अच्छा हो रहा है और series board का बल्ब का फिलामेंट ग्लो कर रहा है हल्का सा, तो इसमें काफ़ी सारा Power अभी स्टोर है, तो ऐसा पता चल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों हम capacitor को check करते हैं, कोई capacitor ख़राब है, कोई वीक है, कोई शॉर्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर इस capacitor को check करें तो इसमें फिलामेंट ग्लो नहीं कर रहा है और शॉर्ट करते हैं तो इसमें हल्का सा स्पार्क हो रहा है। तो इससे यह पता चलता है कि इसमें Power तो है बट इसमें काफ़ी ज़्यादा Power इसमें स्टोर नहीं है, इसका जो एम एफ डी है वह लगभग आधा हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से आप पता लगा सकते हैं। अब इसके बाद दोस्तों हम इस capacitor को check करते हैं two point five M F D का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें भी फिलामेंट ग्लो नहीं कर रहा है और शॉर्ट कर रहे हैं तो इसमें भी हल्का सा स्पार्क हो रहा है। तो इससे यह पता चलता है कि इसमें Power है बट इसमें Power कम है, ठीक है। तो इस तरह से आप पता लगा सकते हैं। अब इसके बाद तो हम पता इस वाले को check करते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें फिलामेंट हल्का सा ग्लो कर रहा है, आप देख सकते हैं। और यदि हम इसको शॉर्ट करते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं शॉर्ट करते हैं तो इसमें काफ़ी अच्छा स्पार्क आ रहा है। इससे यह पता चलता है कि इस capacitor में काफ़ी अच्छा से इसमें Power अभी तक बचा हुआ है। तो इस तरह से आप जान सकते हैं यह three point one five M F D का capacitor, ठीक है। तो अब दोस्तों इसके बाद हम इस वाले capacitor को check करते हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें फिलामेंट ग्लो नहीं कर रहा है और यदि हम इसको यहाँ पर शॉर्ट करके देखते हैं, आप देख सकते हैं तो इसमें किसी प्रकार का स्पार्क नहीं हो रहा है। तो इससे यह पता चलता है कि ये जो capacitor है वह डेड हो चुका है, इसमें किसी भी प्रकार के इसमें पावर स्टोर नहीं है। अब दोस्तों हम यहाँ पर फोर एम एफ डी का capacitor है उसको चेक करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं इसमें भी फिलामेंट काफ़ी अच्छा ग्लो कर रहा है। और चलिए हम इसको शॉर्ट करके देखते हैं, यहाँ पर काफ़ी अच्छा स्पार्क हो रहा है। तो इससे यह पता चलता है कि इसमें काफ़ी अच्छा पावर अभी तक बचा हुआ है, आप इसको दोबारा यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप capacitor को चेक करके पता लगा सकते हैं कि ख़राब है या नहीं और उसमें कितना पावर स्टोर है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर हम आखिरी में बात करते हैं, ये जो capacitor देख रहे हैं यह शॉर्ट है, ठीक है। दोस्तों कभी-कभी capacitor शॉर्ट भी रहता है, इसलिए आपको बेटर यही होगा कि आप हमेशा series board के थ्रू चेक करें capacitor को, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि शॉर्ट capacitor को चेक करने पर क्या इसमें देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे हम इसको चेक कर रहे हैं हमारा बल्ब फुल ग्लो कर रहा है। दोस्तों यहाँ पर बल्ब फुल ग्लो कर रहा है तो आप समझ जाइए कि आपका जो capacitor है वह पूरी तरह से शॉर्ट हो चुका है। और दोस्तों इसमें अगर हम शॉर्ट करके देखेंगे तो क्या इसमें शॉर्ट होता है उसे हम यहाँ पर चेक करते हैं। तो जैसे कि हम इसको शॉर्ट करते हैं, यहाँ पर चेक करते हैं तो बल्ब फुल ग्लो फुल ग्लो कर रहा है। और यदि हम इसको शॉर्ट करके देखते हैं तो इसमें किसी भी प्रकार के इसमें स्पार्क नहीं होता क्योंकि यह शॉर्ट का है। तो दोस्तों इस तरह से आप series board के थ्रू पता लगा सकते हैं कि कौन सा capacitor खराब है या नहीं और कि उसमें कितना पावर स्टोर है, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप इस तरह का series board बनाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एंड स्क्रीन में जो वीडियो शो हो रहा है उसे आप क्लिक करके इसका वीडियो देख सकते हैं, ठीक है।